इस वीडियो में हम बात करेंगे जनवरी 2024 Admission का Last Date और साथ ही में जनवरी 2024 Re-Registration का जो Last Date है 15 फरवरी 2024, इसको और आगे Extend किया जाएगा या फिर नहीं। अगर Extend किया भी जाता है तो कितना किया जाएगा और इसका जो ऑफिशियल अपडेट है वो आपको कब देखने को मिल सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। जैसा कि आप सभी को पता होगा, IGNOU ने ओडीएल प्रोग्राम और साथ ही में ऑनलाइन प्रोग्राम का जो जनवरी 2024 सेशन का Admission है वो स्टार्ट कर रखा है और Admission का Last Date है 15 फरवरी 2024। अभी भी अगर आप IGNOU में Admission लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। IGNOU में क्या रहता है कि जो आपका सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम रहता है जैसे कि बीसीए, एमसीए, एमबीए या फिर MCOM और जो छह महीने के सर्टिफिकेट के कोर्स रहते हैं या फिर तीन महीने का कोई कोर्स रहता है तो उसका जो Admission है वो जल्दी ही बंद कर दिया जाता है। तो अगर Admission लेना चाहते हैं तो जितना जल्दी हो सके आप Admission का फॉर्म सबमिट कर देंगे उतना ही अच्छा रहेगा। IGNOU में ये रहता है कि जो Admission का Last Date रहता है इसको बार बार ही Extend किया जाता है और अभी देखा जाए तो अभी मात्र एक बार ही Last Date को Extend किया गया है जो कि 15 फरवरी तक ही किया गया था 15 दिनों के लिए, और अब 15 फरवरी आने वाला है तो आपका कहना है कि Last Date Extend होगा या फिर नहीं। तो जो Last Date है इसको और आगे Extend अभी किया जाएगा। वहीं बात करें कि कितना किया जाएगा तो इसको जो है 15 दिनों के लिए और Extend किया जाएगा। इसको डायरेक्टली या तो 15 दिनों के लिए किया जाएगा या फिर 10 दिनों के लिए किया जाएगा, लेकिन ये जो Last Date है इसको अभी आगे कई बार Extend किया जाएगा। तो इतना तो आप बेफिक्र हो जाओ कि जो Last Date है इसको Extend किया जाएगा। अगर 15 दिनों के लिए Extend किया जाता है तो 29 फरवरी तक जो Last Date है इसको Extend किया जाएगा और इसका जो ऑफिशियल अपडेट है वो आपको 16 फरवरी को देखने को मिल सकता है। जब ऑफिशियल अपडेट आ जाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से डिटेल में बता दूंगा Admission का फॉर्म वगैरह किस तरीके से फिलअप करना है, कैसे आपको IGNOU में Admission लेना है, उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और अब बात करते हैं कि जो IGNOU के पुराने स्टूडेंट है उनके बारे में। तो IGNOU ने जनवरी 2024 सेशन का जो Re-Registration है ये भी स्टार्ट कर रखा है और Re-Registration का Last Date है IGNOU के मेन वेबसाइट पर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ओडीएल प्रोग्राम और ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए Last Date है 15 फरवरी 2024। यहाँ पर इस चीज को अपडेट नहीं किया गया है, लेकिन ये जो 15 फरवरी है Last Date Re-Registration का, इसको भी Extend किया जाएगा। जो Re-Registration का Last Date है इसको भी IGNOU में कई बार Extend किया जाता है और अभी सिर्फ एक बार ही Extend किया गया है तो इसको और आगे Extend किया जाएगा। लेकिन मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप 15 फरवरी तक Re-Registration कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें आपका लेट फीस भी लग सकता है दो सौ रुपए। अगर लेट फीस लगता है तो फिर आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे। लेकिन ये जो Last Date है 15 फरवरी 2024 इसको एक्सटेंड किया जाएगा 10 दिनों के लिए या फिर डायरेक्टली 29 फरवरी तक भी किया जा सकता है। और इसका जो ऑफिशियल अपडेट है वो आपको 16 फरवरी को देखने को मिल सकता है। जब ऑफिशियल अपडेट आ जाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से डिटेल में बता दूंगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।